जै स्री कृष्णा आज शनिवार के दिन आईए सुनते हैं सनी देव और शुर्य देव की यह कथा धर्म ग्रन्थों के अंसार शुर्य की दुतिय पत्नी की गर्वशे सनी देव का जन्म हुआ जब सनी देव छाया के गर्व में थे तब छाया भगवान संकर की भक्ती में इतनी ध्यान मगन थी की उसने अपने खाने पीने तक शुध नहीं थी जिसका प्रभाव उसके पुत्र पर पड़ा और उसका वर्ड स्याम हो गया सनी की स्याम वर्ड को देख कर शुर्य ने अपनी पत्नी छाया पर आरोप लगाया की सनी मेरा पुत्र नहीं है तभी से सनी अपने पिता से सत्रुभाव रखते हैं शनी देव ने अपनी साधना तपस्या द्वारा सुझ जी को प्रशन कर अपने पिता शुर्य की भाती सक्ति प्राप्त की और सिव जी ने सनी देव को बर्डान मांगने को कहा तब सनी देव ने प्राथना की की युगो युगो में मेरी माता च्छाया की पराजय होती रही है मेरे पिता शुर्य द्वारा अनीक बार अपमानी वो प्रतारित किया गया है अतह माता की इच्छा है की मेरा पुत्र अपने पिता से मेरे अपमान का बदला ले और उनसे भी ज्यादा शक्ती साली बने तब भगवान संकर ने बरदान देते हुए कहा की नौ ग्रहों में तुम्हारा सर्वस्रेष्ट अस्थान होगा मानव तो क्या देवता भी तुम्हारे नाम से भैभीत रहेंगे सनी के संबंध में हमें पुरारों में अनीक आख्यान मिलते हैं माता के चलकी कारण पिता ने उन्हें स्राप दिया पिता अर्थाच सुर्य ने कहा आप क्रूरतापुर द्रिष्टी देखने वाले मंदगामी ग्रह हो जाएं यह भी आख्यान मिलता है की सनी के प्रकोपशेही अपने राज्य को घोर दुर्भिच से बचाने के लिए राजा दसरत उनसे मुकाबला करने पहुचे तो उनका पुर्शार्थ देखकर सनी ने उनसे बरदान मांगने के लिए कहा राजा दसरत ने बिध्वत इस्तुती कर उन्हें प्रशन किया पद्मपुरार में इस प्रशन का शविस्तार वरन है ब्रव्वयवत पुरार में सनी ने जगत जन्नी पार्वती को बताया है कि मैं सोजन्मों तक जातक की करनी का फल भुगतान करता हूं एक बार जब विश्रू प्रिया लच्मी ने सनी से पूछा कि तुम क्यों जातकों को धन हानी करते हो क्यों सभी तुम्हारे प्रभाव से प्रतारित रहते हैं तो सनी महाराज ने उत्तर दिया मातेश्वरी उसमें मेरा कोई दोस नहीं है परमपिता परमात्मा ने मुझे तीनों लोकों का नयाया धीस नियुक्त किया हुआ है इसलिए जो भी तीनों लोकों के अंदर अन्याय करता है उसे डंड देना मेरा काम है इक आख्यान और मिलता है कि किस प्रकार से रिशी अगस्त ने जब सनी देव से प्रार्थना की थी तो उन्होंने राचसों से उनको मुक्ती दिलवाई थी जिस किसी ने भी अन्याय किया उनको ही उन्होंने डंड दिया चाहे वह भगवान सिव की अरधांगने सती रही हो जिन्होंने सीता का रूप रखने के बाद बाबा भोले नाचसे जूट बोलकर अपनी सफाई दी और परिराम में उनको अपने ही पिता की यग्य में हवन कुण में जलकर मरने के लिए सनी देव ने विवश कर दिया अथ्वा राजा हरिश्चन रहे हो जिनके दान देने के अभिमान के कारण सब्तनिक बाजार में बिकना पड़ा और शमसान की रखवाली तक करनी पड़ी या राजा नल और दम्यंती को ही ले लिजिये जिनके तुछ पापों की सजा के लिए उन्हें दरदर का होकर भटकना पड़ा और भूनी हुई मचलिया तक पानी में तैर कर भाग गई फिर साधारण मनुष्य के द्वारा जो भी मनसा वाचा करमडा पाप कर दिया जाता है वह चाहे जाने में किया जाए या अंजाने में उसे भुगतना तो पड़ेगा ही एक और कथा के अनसार रामायर काल में एक समय सनी को अपने बल और पराक्रम पर घमंध हो गया था उस काल में हनमान जी के बल और पराक्रम की किर्ती चारो दिशाओं में फैली हुई थी जब सनी को हनमान जी के समबंध में जानकारी प्राप्थ हुई तो सनी बजरंग बली से युद करने के लिए निकल पड़े एक सांत स्थान पर हनमान जी अपने स्वामी स्री राम की भक्ती में लीन बैठे थे तभी वहां शनी देव आ गए और उन्होंने बजरंग बली को युद के लिए ललकारा युद की ललकार सुनकर हनमान जी सनी देव को समझाने का प्रयास किये लेकिन सनी देव नहीं माने और युद के लिए आमंत्रित करने लगे अंत्र में हनमान जी भी युद के लिए तैयार हो गए दोनों के भी घमा सान युद हुआ हनमान जी ने सनी को बुरी तरह परास्त कर दिया युद में हनमान जी द्वारा किये गई प्रहारों से सनी देव के पूरी सरीर में भयंकर पीरा हो रही थी इस पीरा को दूर करने के लिए हनमान जी ने सनी देव को तेल दिया इस तेल को लगाते ही सनी देव की समस्त पीरा दूर हो गए तभी से सनी देव को तेल अरपित करने की परंपरा है उनके जीवन की समस्त परिशानिया दूर हो जाती है और धन अभाव खत्म हो जाता है जबकी एक अन्यकता की अंसार जब भगवान की सेना ने सागर सेतु बाद लिया तब राचहस इसे हानी न पहुचा सके उसके लिए पवन्सुत हनमान को उसकी देखभाल की जिम्मेदारी सोपी गए जब हनमान जी साम की समय अपने इष्ट देव राम की ध्यान में मगन थे तभी सुर्य पुत्र सनी ने अपना काला कुरूप चेहरा बना कर क्रोध पुड कहा हे बानर मैं देवताओं में सक्तिसाली सनी हूँ सुना है तुम बहुत बलसाली हो आखें खोलो और मेरे साथ युद करो मैं तुम से युद करना चाहता हूँ इस पर हनमान ने बिनमरतापुर्वक कहा इस समय मैं अपने प्रभू को याद कर रहा हूँ आप मेरी पूजा मे बिगन मत डालिये आप मेरी आदड़ी हैं कृपा करके आप यहां से चले जाए जब सनी देव लड़ने पर उतर आये तो हनमान जी ने अपनी पूछ में लपेटना सुरू कर दिया फिर उन्हें कसना प्रारम कर दिया और जोर लगाने पर भी सनी उस बंधन से मुक्त नो हो कर पीडा से ब्याकुल होने लगे हनमान ने फिर सेटू की परिक्रमा कर सनी की घमंड को तोड़ने के लिए पथरों पर पूछ को जटका दी दे कर पठकना सुरू कर दिया इससे सनी का सरील लहु लुहान हो गया जिससे उनकी पीडा बढ़ती गई तब सनी देव ने हनमान जी से प्रार्थना की की मुझे बंधन मुक्त कर दीजिये मैं अपने अपराज की सजा पा चुका हूँ फिर मुझसे ऐसी गलती नहीं होगी तब हनमान जी ने जो तेल दिया उसे घाव पर लगाते ही सनी देव की पीडा मिट गई उसी दिन से सनी देव को तेल चड़ाया जाता है जिससे उनकी पीडा सांथ हो जाती है और वे प्रशन हो जाते हैं हनमान जी की क्रिपा से सनी की पीडा सांथ हुई थी इसी वज़े से आज भी सनी हनमान जी के भक्तों पर विशेश क्रिपा बनाए रखते हैं